हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपनी चैनल grahany garden blogs में। और दोस्तों, आलू के पापड़ आपने भी इसके पहले कई बार बनाए होंगे, लेकिन आज जो तरीका मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ, इस तरीके से आपने इसके पहले कभी नहीं बनाए होंगे। गारंटी से मैं कह सकती हूँ कि कच्चे आलू के पापड़, आपने आलू के पापड़ उबाल कर ज़रूर बनाए होंगे, लेकिन कच्चे आलू के सौ से भी ज़्यादा हमारे चार आलू के पापड़ बने हुए हैं। तो दोस्तों, चार आलू हमने यहाँ पे लिए हैं और आराम से चार आलू के सौ से ज़्यादा पापड़ आप बना सकते हैं। इसमें हमें मसाले चाहिए, अजवाइन है हमारी एक चम्मच, जीरा है एक चम्मच, काली मिर्च है एक चम्मच और हमारी खड़ी लाल मिर्ची है, मैंने थोड़ा कूट लिया है, नमक अपने स्वाद के अनुसार, और हमारी है चार आलू। तो बस इन्हीं चार आलू के साथ में हमें सौ से ज़्यादा पापड़ बनाना है। लेकिन दोस्तों, हमारे आलू के जो पापड़ होते हैं वो ज़्यादा फूलते नहीं है, इसलिए हमें अच्छे फूलना चाहिए और एकदम सफ़ेद दिखना चाहिए। उसके लिए मैंने आधा कटोरी लिया है साबूदाना। लेकिन साबूदाना अगर हम लोग आलू के पापड़ में यूज करते हैं तो उसे हमें फुलाना पड़ता है, लेकिन इस साबूदाने को हमें पीस लेना है मिक्सर के जार में, थोड़ा दरदरा टाइप का ही पिसाएगा, ज़्यादा बारीक पाउडर तो नहीं बनता है, लेकिन दरदरा भी अगर हम लोग पीस लेते हैं तो हमारा काम हो जाएगा। तो चलिए, हमने यहाँ दरदरा पाउडर बना के रख लिया है साबूदाने का और इसे हमें 10 मिनट के लिए लगभग फुलाने के लिए हमें डाल देना है। तो बस हमारा साबूदाना 10 मिनट के अंदर में फूलकर रेडी हो जाएगा। वैसे अगर हम लोग साबूदाना फुलाते हैं तो आलू के पापड़ में अगर डालना है साबूदाना तो हमको नाइट में फुलाने डालना पड़ता है, तब कहीं हम लोग सुबह उसके पापड़ बना सकते हैं। लेकिन हमने पीस लिया है, इसलिए हमें 10 मिनट ही लगेगा साबूदाना फुलाने के लिए। उसके बाद में हमने जो चार आलू लिया है उसे पहले हमने पानी से धुल कर रख लिया था और अब हमें इसके सारे छिलके उतार लेना है। और छिलके उतारने के बाद में हमें इसे डाल देना है पानी में, क्योंकि अगर पानी में नहीं डालेंगे तो हमारी आलू काली पड़ जाती है, इसलिए हमें इसे पानी में ही डाल के रखना है। और दो तीन पानी से हमें और आलू को धुल लेना है, क्योंकि इसका जो स्टार्च होता है उसे हमें निकालना है, क्योंकि पापड़ हमारा एकदम से सॉफ्ट बनना चाहिए। और बस हमारे दो तीन पानी से धुलने के बाद में हमें इसके बारीक बारीक टुकड़े काट लेना है। तो अभी आप ये देख रहे हैं कि मैं चाकू से आराम से, जैसे हम लोग सब्जी वगैरह में काट कर डालते हैं, बस उसी प्रकार से हमें इसे काट कर रेडी कर लेना है। तो ये देखिए, मैंने सारे चार आलू को काट कर यहाँ रेडी कर लिया है और एक प्लेट में निकाल कर रख लिया है। इसे भी हमें दो से तीन पानी में धुल के निकालना है। मतलब जो आलू का जो स्टार्च होता है वो हमें पानी से धुलकर ही निकालना है दो तीन। जब तक मतलब दो तीन पानी से धुलकर निकाल लेंगे तो पूरा स्टार्च जो हमारा आलू का होता है वो निकल कर अलग हो जाएगा और हमारे आलू के पापड़ एकदम सॉफ्ट और क्रंची बनेंगे। तो चलिए हमारे आलू हमने धुलकर रेडी कर लिया है और इसे मिक्सर के जार में बारीक पीस लेंगे। जैसे वैसे आलू के पापड़ हम लोग अधिकतर उबाल कर ही बनाते हैं, लेकिन आज हम लोग कच्चे आलू के बना रहे हैं, इसलिए इसे मिक्सर के जार में पीस कर हमने रेडी कर लिया है और एक चलनी लिया है और चलनी से हमने पूरा छान लिया है। मतलब इसमें जो कभी अगर हम लोग मिक्सर के जार में भी पीसते हैं तो थोड़ी सी गुठलियाँ मतलब रह जाती है, तो इसलिए हमें चलनी के छान में ए, मतलब चलनी में छान लेना है ताकि इसकी जो भी गुठलियाँ रहे वो बाहर निकाल सके और उसी जार में फिर हमें डबल से पीस लेना है। तो देखिए ये मैंने पूरा पीस कर आलू को छान कर यहाँ इसका बटर तैयार कर लिया है और एक कटोरे में फिर इसे मैंने ऐड कर दिया है। उसके बाद में देखते हैं हम लोग कि हमारा साबूदाना भी फूलकर रेडी हो चुका है, क्योंकि आलू को छील कर पीस कर पीसने के लिए हमें लगभग 10 मिनट लग गया और आलू और साबूदाना दोनों को हमें इसमें कर लेना है मिक्स। और जो हमने यहाँ मसाले लिए थे जैसे जीरा है, अजवाइन है, काली मिर्च है, लाल मिर्च है, नमक है, सारों को हमें इसमें कर देना है ऐड। और ऐड करने के बाद में इसे अच्छे से कर लेना है मिक्स। अब हमारा पूरा ये बटर रेडी हो चुका है। अब हम लोग चलते हैं गैस के पास में। और दोस्तों चार हमारी आलू थी और आधा कटोरी हमारा साबूदाना था। तो चार आलू के मतलब का बटर हमें तैयार करना है, मतलब पापड़ बनाने के लिए, तो उसके लिए हमें आठ गिलास पानी डालना है। मतलब एक आलू के लिए दो गिलास पानी, क्योंकि उसमें हमने साबूदाना भी ऐड किया है आधा कटोरी, तो उसे हमें हमें नहीं गिनना है। बस जो चार आलू हमने किया मतलब रेडी किया था उसी को हमें गिन लेना है। और चार आलू है हमारे तो आठ गिलास पानी हमें ऐड करना है, मतलब गरम कर लेना है। जैसे ही हमारा पानी अच्छा उबलने लग जाएगा उसके बाद में हमें इस बटर को डाल लेना है और बस चम्मच से हिलाते जाना है और कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक हमें इसे पकाना है। और गैस का फ्लेम एकदम लो कर देना है, क्योंकि अगर हम लोग तेज़ पर करेंगे तो एक तो गंजी में भी लगेगा और साथ में जब अगर ज़्यादा ऊपर आ जाएगा तो वो हमारे पापड़ का जो बटर है वो पतला हो जाएगा और हमारे पापड़ अच्छे से नहीं बनेंगे। और उसके बाद में दोस्तों मैंने डाल दिया है हरा धनिया काट कर। और हरा धनिया काट कर डालने के बाद में वाह, हमारे पापड़ बहुत ही अच्छे दिख भी रहे हैं और साथ में टेस्ट में भी बहुत अच्छे लगने वाले। बस उसके बाद में मैंने एक पन्नी डाल दी है पलंग पे और उसके चम्मच से छोटे छोटे पापड़ जिस भी आकार में छोटे बड़े हमें बनाना है मैंने फैला लिए हैं। तो अभी आप ये देखिए मेरे सौ से भी ज़्यादा पापड़ यहाँ बनकर रेडी हो चुके हैं और बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं क्योंकि मैंने इसमें डाल दिया था धनिया। धनिया की वजह से हमारे पापड़ बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं। और बस तीन से चार घंटे हमें इसे पंखे में डाल देना है और उसके बाद में इसे आसानी से हम लोग पलटा सकते हैं। तो अभी आप ये देखिए मैं बहुत ही आसानी से पलटा ले ले रही हूँ और बहुत ही पतले पापड़ है ये। और जब हम लोग तलेंगे ना तो बहुत ही अच्छे क्रंची होने वाले हैं। तो ये मेरे मतलब पलट कर मैंने बस रात भर छोड़ दिया था और दूसरे दिन मैंने दो घंटे इसको धूप दिखा दिया है। बहुत पतले हैं, दो घंटे में हमारे पापड़ सूखकर रेडी हो चुके हैं। अब चलते हैं हम लोग और गैस के पास में देखते हैं कि हमारे पापड़ तलने के बाद में कैसे लगते हैं क्रंची और खाने में भी इसका टेस्ट कैसे आता है। तो देखिए ये बहुत ही आसानी से और एकदम ऐसे सॉफ्ट सॉफ्ट बहुत ही अच्छे पापड़ दिख रहे हैं और एकदम सफ़ेद पापड़ दिख रहे हैं दोस्तों, और फूल भी रहे हैं। फूलने का कारण यही है कि हमने इसमें थोड़ा आधा कटोरी साबूदाना डाल दिया था, तो उसकी वजह से हमारे पापड़ बहुत ही अच्छे फूल रहे हैं और एकदम क्रंची बने हैं। तो चलिए देखते हैं कि हमारे पापड़ क्रंची बने हैं या नहीं। थोड़ा सा हम लोग देखेंगे हाथ से दबाकर, क्योंकि अगर क्रंची रहेगा तो एकदम इसकी आवाज़ आने लगेगी। तो देखिए ये मेरे पापड़ एकदम क्रंची बने हैं दोस्तों, बहुत ही चटाकेदार हमारे पापड़ बने हैं और टेस्ट तो इसका बेस्ट होना ही है क्योंकि हमने इसमें ऐसे मसाले ऐड किए हैं। तो दोस्तों आज चार कच्चे आलू के पापड़ की रेसिपी मेरी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। और बहुत ही आसान है और जल्दी बन भी जाती है और खाने में तो इसका जवाब ही नहीं है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए दोस्तों, और कमेंट करके बताइए कि आज की मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसे लगी। Thank you.